सदियों से मनुष्य रोजमर्रा के कई कामों में हवा का इस्तिमाल करता रहा है 2000 साल पहले चीनी और फार्सी इंजिनियरों ने स्वतंतर रूप से पहली पवन्चकी यानि विंड मिल विक्सित की थी ताकि संचाई के लिए पानी पंप किया जा सके मेडीवल टाइम्स के दोरान विंड मिल्स को यूरोप में पहली बार देखा गया जब उनका उपयोग क्रिशी और ओध्यूगिक उद्देश्यों के लिए किया जाने लगा ये विंड मिल 1800 के दशक में निर्मित क्लासिक डच शेली की विंड मिल का एक उधारन है एक समय हवा पर पकड़ बनाने के लिए ब्लेड को कैनवास के साथ कवर किया जाता था हलांकि ये शुरुआती विंड मिल्स आज के स्टेंडर्स के हिसाब से उतनी इफिशेंट नहीं थी लेकिन जिस तरह उन्होंने उस समय उत्पादन बढ़ाने में मदद की उसने उन्हें एक उपयोगी उपकरन बना दिया आधुनिक बिजली पैदा करने वाली विंड मिल पहली बार 19. सदी के अंत में सामने आई हलांकि 1970 के दशक के उजा संकट के दौरान ही वो पहला ऐसा दौर था जब विंड पावर को एक बड़े पैमाने पर डेवलप करने के बारे में सोचा जाने लगा 1990 के दशक के अंत तक बड़े बड़े विंड फार्म दिखाई देने लगे और हवा से उत्पन बिजली व्यावसाईक रूप से उपलब्ध होने लगी आधुनिक विंड टर्बाइन के तीन भाग होते हैं रोटर ब्लेड्स, नसल और टावर जादातर विंड टर्बाइन्स में तीन रोटर ब्लेड्स होते हैं जो 100 फीट तक लंबे हो सकते हैं ब्लेड्स विंड एनरजी को मेकिनिकल एनरजी में बदलते हैं विंड टर्बाइन के ब्लेड्स एक हवाई जहाज के पंखे की तरह दिखते हैं वे उपर से curved और नीचे से flat होते हैं. Blade के उपर बहने वाली हवा को थोड़ा ज्यादा लंबा रास्ता ते करना पड़ता है, इसलिए उसके नीचे बहने वाली हवा के साथ रहने के लिए उसे ज्यादा तेज चलना पड़ता है. बर्नौली का सिधांत कहता है कि हवा की गती में ये अंतर, Blade के इर्द गिर्द एक pressure difference create करता है. ये pressure difference एक lift force को जन्व देता है, जो turbine Blade को घुमाने के लिए जिमिदार है. नसिल के अंदर wind turbine में बिजली पैदा करने के लिए जिमिदार सभी उपकरण मौजूद होते हैं. सभी तीन rotor blade हब से जुड़ी होती हैं. हब धीरे धीरे gearbox से जुड़ी एक shaft को घुमाता है, जो बदले में बिजली के generator को पावर देने के लिए जिमिदार एक और shaft को तेजी से घुमाता है. इसके बाद बिजली को विद्ध ग्रिड के माध्यम से ग्रहकों को डिस्ट्रिब्यूट किया जाता है. एक औसत utility scale wind turbine की क्षमता लगभग 2 MW होती है, जो 500 normal size के घरों के लिए परियाप्त है. टावर wind turbine के structure को support प्रदान करता है और rotor blades को जमीन से उपर उठाता है, ताकि वे निरंतर और ज्यादा ताकतवर हवाओं का इस्तिमाल कर सके. इस प्रयोग में हम बिजली उत्पन करने के लिए wind turbine के एक skilled model का उप्योग करेंगे. ये विशेश model धाई फुट लंबा है और इसके blades एक फुट लंबे हैं. ये औसत utility sized वाले turbine से लगभग 100 गुना छोटा है. हलाकि इसमें सभी ज़रूरी parts हैं. टावर, नसिल, और rotor blades. अभी इस wind turbine द्वारा wind energy, electrical energy में बदली जा रही है. वोल्ट मीटर ये जाँच रहा है कि turbine द्वारा कितनी बिजली का उत्पादन किया जा रहा है. हमारी turbine लगभग 0.8 वोल्ट बिजली का उत्पादन कर रही है, जो एक छोटे LED को जलाने के लिए काफी है. और अधिक बिजली पैदा करने के लिए हम क्या बदलाव कर सकते हैं? इस वीडियो को यहीं रोकें और कुछ बदलावों के बारे में सोचें. टर्बाइन के आउटपुट को बढ़ाने के कुछ तरिखों में शामिल हैं. तेज हवा, ब्लेड का एंगल बदलना, ज्यादा लंबी ब्लेड का उप्योग और एक बड़ी जनरेटर का उप्योग. विंड पावर के समर्थक भी हैं और विरोधी भी. आईए नजर डालते हैं विंड पावर के इन विभिन पहलूँँ पर. विंड पावर के कुछ फायदे इस प्रकार हैं. बिजली बनाने के लिए विंड टर्बाइन हवा का इस्तिमाल करती है, जो की एक प्राकृतिक और रिणियोबल एनरजी का स्रोथ है. विंड टर्बाइनों के निर्मान के लिए फॉसिल फ्यूल के आवश्यक्ता तो होती है, लेकिन टर्बाइन बनने और चलने के बाद उनकी कोई जरूरत नहीं पड़ती. विंड पावर में होने वाला अधिकांश खर्च टर्बाइन की स्थापना के साथ ही जुड़ा होता है. विंड टर्बाइन को लगभग कहीं भी लगाया जा सकता है जहां निरंतर और अनुकूल हवाईं चलती हैं. विंड पावर के नुकसान कुछ इस तरह से हैं. फिलहाल विंड पावर दूसरे non-renewable technologies को सिर्फ supplement करने में सक्षम है. कुछ अध्यनों से पता चला है कि विंड टर्बाइनों के शोर और बिजली की flickering आसपास रहने वाले लोगों के लिए बीमारी का कारण बन सकती है. कुछ environmentalists का कहना है कि बड़े wind farms स्थानिय वन्ने जीवों के behavior को प्रभावित कर सकते हैं. विंड टर्बाइन का निर्मान सभी स्थानिय निवासियों को समान रूप से प्रभावित नहीं करता, लेकिन कुछ cases में आसपास की property rates कम हो सकती हैं. क्या wind power के global benefits इन स्थानिय कम्यों की भरपाई कर पाएंगे? ये हम सभी के लिए चर्चा का एहम विशह है, जिबकि हमारी energy needs और पर्यावरन का भविश्य कुछ अनिश्चित सा नजर आता है. झाल